हेलो गाइज, वेलकम टू माई चैनल, आज हम बनाएगे वेनिला कस्टर्ड पुडिंग यहाँ पर हमने लिया दालीटर दूद, दूद को गरम होने के लिए रदिया है लेकिन ठंडे दूद से ही यह थोड़ा सा दूद हमने अलग से निकाल लिया कि कस्टर्ड बना सके हैं दूद को बॉयल होने के लिए रदिया है, दूद हमारा जिब तक बॉयल हो टाफ हम कस्टर्ड तयार कर लेते हैं यहाँ पर हम डालेंगे दो चमच कस्टर्ड पाउडर यहाँ पर मिला हमने मिला है दो चमच कस्टर्ड पाउडर अब इसको मिला लेते हैं दूद में उबाला चुका है अब यहाँ डालेंगे आदा कटोरी शूगर मेल्ट होने के बाद यहाँ डालेंगे जो हमने साइड में कस्टर्ड पाउडर बना के रखा है उसे डाल देंगे और चलाते रहेंगे अब हम इसे मीडियम फ्लेम पर तब तक पकाई है जब तक थोड़ा सा गड़ा ना हो जाए कस्टर्ड हमारा बन चुका है इसे ज़्यादा गड़ा नहीं करना है अब हम इसे ठंडा करेंगे और फिर फ्रीज में ठंडा होने के लिए रख देंगे कस्टर्ड हमारा ठंडा हो चुका है अब हम सर्व करने की तयारी करते हैं सबसे पहले डालेंगे कस्टर्ड कल्ग कर दो हमाड़ा भागा है जब अपक्था प्राबड़ में झालेंगे अबड़ा उले ऊत्ता है ट्राब़ा व्रेश पड़ा है यद्द़ड़ा गड़ा टारी काले रहीं जब हंतों प्राब़ा है अब़ाई यह चोप्ड एपल है अब डालेंगे एपल आप यहां पर कोई भी फूड ले सकते हो जो आपको पसंद हो कस्टरड में बहुत सारे फूड जा सकते हैं मैंने लिए एपल को छोटे-चोटे पीसिस में काटा हुआ एपल डालने के बाद तीर से एक लेर कस्टरड डालेंगे अब एक लेर केक की डालेंगे आप यहां पर घर का बना या बजार का कोई भी केक ले सकते हैं मैंने यहां फूड केक लिया है अब इसे चोटे-चोटे पीसिस में ऐसे अब इसे तोड़ कर डाल देते हैं अब इसे तोड़ कर दोड़ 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 कर पुडिंग हमारी तैयार है आप भी बनाईए खाईए और कमेंट बॉक्स में मुझे कमेंट करके बताईए आपको कैसा लगा और प्लेज मेरे वीडियो को लाइक शेयर और सस्काइब करना ना भूले थैंक यू सो मच